तो दोस्तों जो coconut water का सबसे अच्छा सबसे बहतरीन पंक्षन है इसको आप आप कह सकते हैं कि ये hydration hero है ये अपके शिदिर के hydration को maintain करके रखता है जिसे ओर बहुत सारे energy drink होते हैं लेकिन जो coconut water है ये natural energy drink है unlike other energy drinks आप coconut water को जो आप इस्तेमाल करते हैं तो एक तो आपके hydration तो maintain करके रखता ही रखता है क्योंकि इसके अंदर electrolytes की बड़ी balanced मात्रा होती है तो आपके electrolyte balance करके रखता है खास और से जो sports में लोग होता है या ऐसे लोग जो जिसे के बार hydration में किसी जो जिसे चले जाएं उनको य electrolytes को balance बनाके आपके kidney और heart की health को maintain करके रखता है दूसरा coconut water देखिए hydration तो maintain करता ही करता है साथ ही साथ इसको nutritional powerhouse कहना भी गलत नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे minerals और vitamins पाय जाता है इसके अंदर vitamin C होता है vitamin B complex होता है और यह आपके शरीव से three radicals को बाहर निकाल देते हैं और आपको bacterial viral और दूसरे infection से लड़ने में मदद करते हैं तीसरा cardiovascular health के लिए भी नारियल पानी बहुत अच्छा माना गया है क्योंकि इसके अंदर magnesium, potassium पाया जाता है और भी दूसरे chemical consequence पाया जाता है लेकिन जो magnesium है वो heart की tone जो है उसकी mortality है उसको maintain करता है और आप है कि जो potassium है वो blood patient को regulate करता है, maintain करके रखता है तो अगर blood patient ठीक ठीक रहता है तो आपकी heart की जो heart के patients हैं जो heart attack के risk की तरफ जाने वाले patients हैं जिनको risk है उन लोगों को नारियल पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तमाल करना चाहिए आपका heart जो हो healthy रहेगा चो था इसके अंदर minerals तो होते हैं, vitamin होते हैं इसके अंदर cytokinin या antioxidants भी पाये जाते हैं और इसकी एकवाद परपर्टी होती है कि यह cholesterol को reduce करता है, अच्छी cholesterol की production को बढ़ाता है, खराब cholesterol की production को रूपता है, liver के functions को improve करता है और जो antioxidants हैं यह आपकी घिमारियों से आपकी रक radicals को बाहर निकालते हैं और जो यह free radicals का tension create होता है, जब वो शरीट से बाहर निकलने लगती है, तो आपकी body functions ठीक से काम करते हैं, आपकी kidney के function को यह बहुत अच्छे से regulate करता है और improve करता है, तो overall देखा जाए तो नेरेल पानी एक health package है, और पाच्वा यह blood sugar को भी regulate करने म मदद करता है, तो इक तो इसके अंदर देखिए, carbohydrate उतना नहीं होता है, जो आपको blood sugar के levels को बढ़ा है और यह अच्छा drink है, और जो insulin की sensitivity है, उसके improve करता है, resistance को घटाता है, तो blood sugar के regulation में भी नेरेल पानी के अच्छे फाइदे देखे गया है, तो blood sugar के मरीज भी इसको बिन यह fat को reduce करता है, fat का absorption को घटाता है, और जो cholesterol है, उसके भी production को खराब, cholesterol के production को कम करता है, तो overall यह मताती को भी कम करने में आपकी मदद करता है, और आपको energy देता है, minerals और vitamins के तो अगर आप weight management protocols में जा रहे हैं, तो आप नारियल पानी जरूर इसकिमाल करें, इससे आपको extra benefits मिलेंगे, और last but not the least, post exercise recovery, तो generally कई बार लोग exercise करने के बाद जो पानी पीते हैं, तो अगर आप नारियल पानी इसके जिएदा इसकिमाल करेंगे, तो आप देखेंगे कि जो post exercise recovery है, वो बहुत अच्छी रहती है, और खास पूर से जो आपको muscular cramps वगर आते हैं, उसमें इ electrolytes को यह balance कर देता है, और पर अगर potation की शीव में कमी होती है, तो muscles के अंदर cramps आने लगते हैं, और खास पूर से यह देखा गया है, बहुत सारे exercise करने वाले और दोड़ने वाले लोगों में, तो अगर आप सुबा दोड़के आते हैं, exercise करके आते हैं, वो करके आते हैं, regular आप जब exercise करते हैं, तो आप अगर एक नारियल पानी की लेते हैं, तो आपकी muscles की tone, texture improve हो जाएगा, और वहाँ पे उनको power मिलेगी, cramps वगरा जो है, night cramps बहुत सारे लोगों को आते हैं, इससे आपको रहत मिलेगी, तो यह ते कुछ amazing benefits, नारियल पानी के, coconut water के, मुझे अ सब्सक्राइब के health informative videos आपको मिल करें, thank you, हन्यवाद.